हम लोग देखेंगे एक नया Google AdSense account हमें कैसे बनाना है और उसमें अपनी वेबसाइट को कैसे ऐड करना है। गाइस सिंपली मैं यहाँ देखिए गूगल पे हूँ और यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ AdSense और यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट लिंक मिलेगी आपको, उस पर क्लिक करना है। गाइस मैं बता दूं, मैंने और भी बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं मेक मनी ऑनलाइन पे, तो वो आप मेरे चैनल पे जाके चेकआउट कर सकते हो। और इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ना मैं आपको यो एम के बारे में बताना चाहूँगा दोस्तों, जो कि Creators के लिए एक सोशल मीडिया Platform है।
Platform है। और यहाँ पे दोस्तों आपको सारे अपडेट्स जो है मिलेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने भी अपनी प्रोफाइल बना ली है विशाल जेठवानी नाम से, मुझे ये लॉगिन करना पड़ेगा। और यहाँ पर दोस्तों आप आइए अपनी प्रोफाइल बनाइए, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारे Creators मिलेंगे, आप बात कर सकते हो और चैट कर सकते हो, कोलैब कर सकते हो। और यहाँ पे दोस्तों मैं भी जितने भी अपडेट्स हैं मैं सभी यहाँ पे देता हूँ, जो भी मेरे अर्निंग्स वगैरह के प्रूफ हैं या जो भी छोटे मोटे अपडेट्स आते हैं सबसे पहले आपको इसी Platform पे मिलेंगे। तो ये हमने रिसेंटली Platform बनाया है सिर्फ Creators के लिए, ताकि Creators लोगों का एक ग्रुप बन सके, एक कम्युनिटी बन सके और यहाँ पे हम लोग अपने आर्टिकल शेयर कर सकते हैं और बहुत सारे फीचर्स हैं। सिंपली दोस्तों यहाँ साइन अप पे क्लिक करके ना इस Platform पे आप अपना अकाउंट बना लेना। यूज़र नेम में स्पेस नहीं लगाना है बीच में आपको, ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। यूज़र नेम में आप स्पेस मत यूज़ करना। और यहाँ पे आप यो एम डॉट कॉम पे रजिस्टर जरूर कर लो और मुझे भी ऐड कर लेना विशाल जेठवानी नाम से। और फिर यहाँ पे दोस्तों हम लोग कॉलैब वगैरह कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपनी बातें। वापस आते हैं दोस्तों अपने टॉपिक पे। तो Google AdSense account बनाने के लिए हम यहाँ पे आए थे और यहाँ पे आपको देखिए गेट स्टार्टेड का बटन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना होगा। तो आपके पास जीमेल अकाउंट लॉगिन होना ज़रूरी है उस ब्राउज़र में जहाँ पे आप Google AdSense account बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैं इस जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट कर लेता हूँ। और अभी दोस्तों हमारे पास ऑप्शन आ रहा है वेबसाइट डालने का, तो आपकी जो भी वेबसाइट होगी वो आपको यहाँ डालनी होगी। एग्जाम्पल के लिए मैं अभी एक वेबसाइट यूज़ कर रहा हूँ जिसका दोस्तों नाम है हनुमान चालीसा हिंदी डॉट नेट। इसके यूआरएल को दोस्तों मैं कॉपी करूँगा और AdSense पे आऊँगा और इसको यहाँ पे मैं पेस्ट करूँगा। Get more out of AdSense, AdSense related जो भी सजेशन वगैरह आते हैं, कुछ अपडेट्स आते हैं, उसके आप यस करना चाहते हो तो इसको यस करिए, आपके ईमेल पे वो चीज़ें आएंगी। योर पेमेंट कंट्री टेरिटरी, दोस्तों यहाँ पे बहुत लोग मिस्टेक कर देते हैं। अगर यहाँ पे आप मिस्टेक करते हो तो आपको आगे चल के प्रॉब्लम आ सकती है। कंट्री आपको अपनी सही सेलेक्ट करनी है क्योंकि बाद में आपको पेमेंट लेने में प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैंने यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर दिया। I read the terms and I read the accept करेंगे ये टर्म्स एंड कंडीशन को और स्टार्ट यूजिंग AdSense पे क्लिक करके आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्क्रीन जो दोस्तों यहाँ पे आएगी, देखो यहाँ लिखा है टेल अस अबाउट यू, तो यहाँ एंटर इंफॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका जो भी एड्रेस है वो डालेंगे।
कस्टमर इंफॉर्मेशन में जो भी एड्रेस है वो डालेंगे। देखिए by default account type individual है और उसको इंडिविजुअली रहने दे। अगर आप बिजनेस अकाउंट करते हैं तो फिर ये आपको हेल्प तो करेगा कुछ चीज़ों में, लेकिन आपके पास कुछ अलग डॉक्यूमेंट्स लगेंगे वेरिफिकेशन के लिए पेमेंट लेते टाइम। तो मैं रिकमेंड करूँगा दोस्तों इसको आप इंडिविजुअली रखें। अब दोस्तों यहाँ पे आप एड्रेस देखिए किसी भी तरह की डाल सकते हो, आप चाहो तो इवन फेक एड्रेस भी डाल सकते हो। आपको ध्यान बस इस बात का रखना है कि वो AdSense जो एड्रेस है वो रियल में एग्जिस्ट करता हो, वो आपका हो या ना हो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ डालता हूँ गांधी चौक, ओके मैं यहाँ डाल देता हूँ बिहाइंड गांधी चौक, ठीक है, गली नंबर फोर। तो मैंने ये एक एड्रेस ऐसे डाल दिया। एड्रेस लाइन टू डालना ज़रूरी नहीं है। और यहाँ मैं दोस्तों सिटी में डाल देता हूँ रायपुर, और यहाँ मैं पिन में डाल देता हूँ पिन कोड, और स्टेट आपको सेलेक्ट करना है जो भी आपका स्टेट रहेगा वो, और फ़ोन नंबर ऑप्शनल है, डालना ज़रूरी नहीं। इसके बाद दोस्तों सबमिट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों ये सेकंड साइट है, सेकंड जो ऑप्शन है इसको एक्सप्लोर करते हैं। तो यहाँ आप देखेंगे दोस्तों एड्स की सेटिंग दिखेंगी, जिसको फ़िलहाल हमें कुछ नहीं करना है तो इसको हम क्लोज करते हैं। और जो थर्ड ऑप्शन है लेट्स गो का, इस पे दोस्तों हम लोग सीधा आते हैं और यहाँ पे आपको डायरेक्टली कोड मिल जाएगा। इस कोड को आपको कॉपी करना है ताकि AdSense वेरीफाई कर पाए ये जो वेबसाइट आपने ऐड करी है वो आपकी ही है। तो इस कोड को हमने कॉपी किया और आ जाता हूँ दोस्तों मैं अपनी WordPress website पे, उसी पे। और यहाँ दोस्तों हम लोग एक प्लगइन का यूज़ करेंगे W P header and footer. तो ये प्लगइन अगर इंस्टॉल नहीं है तो आप पहले ऐड न्यू में जाइएगा और यहाँ से दोस्तों सर्च करेंगे आप insert header. Insert header search करने के बाद दोस्तों ये प्लगइन आपको ऐड करनी है और एक और प्लगइन आपको ऐड करनी होगी जिसका नाम है ads dot T X T. तो इसको मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ, ये मेरे में इंस्टॉल नहीं है। और फिर मैं इसको एक्टिवेट करता हूँ। सो गाइस जो कोड हमने कॉपी किया था, AdSense ने बताया था कि उसको हमें हेडर में डालना है। इसको मैं अभी क्लोज कर देता हूँ। और AdSense ने बताया था कि उसको हेडर में डालना है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, हेड टैग के अंदर डालना है। तो हम लोग दोस्तों यहाँ पे आएंगे और जो हमने प्लगइन इंस्टॉल करी W P insert and footer, जो मेरे में पहले से इंस्टॉल थी, इसी में दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, इस कोड को जो आपने कॉपी किया वो पेस्ट करना है। पेस्ट करके यहाँ पे दोस्तों आपको सेव पर क्लिक करना है।
जैसे ही दोस्तों ये सेव होता है वापस यहाँ पर आपका, आपको आना है और I have place the code पे क्लिक करके और वेरीफाई पर क्लिक करना है। और यहाँ पे साइट वेरीफाई हो चुकी है। सो हम लोग नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और आप चाहो तो ads dot T X T किसी भी एक तरीके से ही हमें वेरीफाई करना रहता है, but S dot T X T को भी आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों मैं इसको कॉपी करता हूँ और अगर किस कुछ लोगों का ये काम नहीं करता है, साइट वेरीफाई नहीं होती है, तो आप सिर्फ add docs T S T करेंगे तो भी चलेगा। Add docs T S T से वेरीफाई करने के लिए अभी मैं यहाँ आता हूँ। अभी मुझे वेरीफाई करने का ऑप्शन दोबारा नहीं दिखाएगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी कर दिया है, but ads docs dot T S T के अंदर मैं ये जो कोड है इसको पेस्ट कर देता हूँ और सेव कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पे अभी आपको रिक्वेस्ट रिव्यू का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक करेंगे और डन। अभी यहाँ साइट्स में अगर आप आएंगे तो आपकी वेबसाइट देखिए गेटिंग रेडी लिखा चुका है। अभी आपकी वेबसाइट को अप टू टू वीक्स लग सकते हैं रिस्पॉन्स आने में, गूगल आपकी वेबसाइट को अप्रूव कर रहा है या नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो we will run some checks on your site, this usually takes a few days but in some cases can take up to two weeks. ठीक है, यहाँ पे AdSense बोल रहे हैं हम कुछ ही दिन लेते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा कुछ टू वीक्स तक हम ले सकते हैं। अब दोस्तों काफ़ी लोगों का क्वेश्चन रहता है कि हम लोग अगर वेबसाइट सेल कर रहे हैं तो मल्टीपल वेबसाइट्स के लिए हम लोग AdSense कैसे बनाएं, क्योंकि AdSense में एक से ज़्यादा बनाने के बाद हमको प्रॉब्लम आने लगती है और you already have an account, इस चीज़ की प्रॉब्लम आने लगती है। तो इसका क्या सॉल्यूशन है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए गाइज आप AdSense एक्टिव डैशबोर्ड परचेस कर सकते हो। AdSense एक्टिव डैशबोर्ड मतलब ऐसे AdSense account जिनमें पहले वेबसाइट को अप्रूव कराया हो और फिर उसको रिमूव कर दिया, दिया हो और सेल कर, कर रहे हैं वो लोग। तो फ्लिपिंग ट्रेडर्स डॉट कॉम पे आप आएंगे, यहाँ सर्विसेज पे आप जैसे ही आएंगे तो यहाँ नीचे आप करेंगे तो आपको एक्टिव AdSense डैशबोर्ड मिलेगा। तो जैसे ही आप इसको परचेस करेंगे तो आपको एक ईमेल और पासवर्ड दिया जाएगा जिस पे AdSense account पहले से ही बना रहेगा और एक्टिव रहेगा। उस पर आपको अपनी साइट को ऐड करना रहेगा। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। Thanks for watching this.